दोस्तों शादिशुदा कपल के बीच बे इंतहा प्यार होने के बाद भी कभार शादी जैसा मजबूत बंधन तूटने की कगार पर पहुँच जाता है जिससे नय केवल दो लोगों का नुकसान होता है बलकि पूरा परिवार भी बिखर जाता है लेकिन बॉलिवुड में सितारे ऐसे भी हैं जो तलाक होने के बाद भी अपने बच्चों के लिए पती-पत्नी का रिष्टा निभा रहे हैं किसी ने ठीक ही कहा है कि तलाक के बाद पती-पत्नी तो अलग हो जाते हैं लेकिन बच्चों से खुद को दूर करना संभव नहीं है भले ही तलाक के बाद पति-पत्नी का रिष्टा कागज के एक पन्ने पर सिमट कर रह गया हो लेकिन इस दोरान भी अलग हुए माबाप को अपने बच्चे की चिंता सताई रहती है जिसकी खातिर वह पति-पत्नी का रिष्टा निभाने से भी पीछे नहीं हटते बॉलिवुड गल्यारे भी ऐसी ही कुछ कपल्स की कहानियों को समेटे हुए है जो दुनिया की नजर में भले ही अब साथ ना हो लेकिन अपने बच्चों की जरूरतों को समझते हुए खुद को एक साथ लाने के लिए भी तयार है और ऐसा इसलिए ताकि उनके बच्चों को अलग होने का खामियाजा ने भुगतना पड़े रितिक रोशन और सुजैन खान भी उन एक्स हस्बेंड वाइफ की कैटेगरी में से एक हैं जो अपने बच्चों की खातिर एक दूसरे के संग रहने से भी पीछे नहीं हटे इस बात को सभी अच्छे से जानते होंगे कि जब लोकडाउन जैसी गंभीर सिचुएशन ने पूरे देश में अपने पैर पसारे थे तब सुजैन खान भी अपने बच्चों संग क्वालिटी टाइम बिताने के लिए रितिक रोशन के घर पर रहने के लिए चली गई थी इस दोरान ने सिर्फ उन्होंने को पैरेंटिंग को ध्यान में रखते हुए अपने गुसे को दूर रखा बलकि लोकडाउन जैसे समय में अनावशक बातों को आड़े नहीं आने दिया सुजैन इस बात को अच्छे से समझती थी कि वह एक ऐसा समय था जब उनके बच्चों को उनकी सबसे ज़्यादा जरूरत थी हलांकि सुजैन का यह कदम उन तमाम लोगों का मुह बंद करने के लिए काफी है जिनें लगता है कि वह एक अच्छे पती पतनी नहीं बन पाए तो माबाप कैसे बनेंगे अरजुन रामपाल और मेहर जैसिया अरजुन और मेहर ने जब शादी के 21 साल बाद तलाक लेने का फैसला किया तो हर किसी को इस बात की चिंता थी कि अब उनकी बेटियों का क्या होगा हलांकि इस कपल ने अपने रिष्टे की गरिमा बनाई रखते हुए ने केवल तलाक जैसी गंभीर इस्थिती को स्विकार किया बल्कि अपनी दोनों बेटियों के भविश्य के लिए भी एक साथ आए अरजुन ने सिर्फ अभी भी अपनी एक्स वाइफ का ख्याल रखते हैं बल्कि बच्चों के हित में छोटे बड़े फैसले लेने से भी नहीं कतराते अरजुन और मेहर के रिष्टे से यह तो सीख ली जा सकती है कि वैवाहिक मुद्दों में बच्चों को खीचने से बहतर है कि आप दोनों अलग-अलग रहकर भी अपने अपने बच्चों के लिए संगर्ष करें अपने बच्चों को तला के लिए जरूर तयार करें लेकिन इस दोरान यह ने भूलें कि आप उनके माता पिता भी है मलाइका अरोडा और अरबाज खान मलाइका अरोडा और अरबाज खान कभी बॉलिवूड के सबसे इंस्पिरेशनल कपल हुआ करते थे दोनों का प्यार, बॉन्डिंग, आपसी समझ सबकुछ एकदम परफेक्ट लगता था लेकिन जब इस कपल के अलग होने की खबरे आई तो फैंस के साथ-साथ दोनों के चाने वाले भी हैरान रह गए भले ही मलाइका और अरबाज अब साथ नहीं हूँ मलाइका और अरबाज के रिष्टे में देखा जाए तो वह दोनों भले ही अपनी तूटती शादी या परिवार पर बात करने के लिए तैयार ना हो लेकिन वह दोनों उन सभी चीजों के बारे में एक दूसरे से बात करते हैं जो उनके बेटे से जुड़ी है आमिर खान और रीना दत्ता भले ही आमिर खान और रीना दत्ता 16 साल तक शादी शुदा जीवन में रहने के बाद अलग हो गए हूँ लेकिन इस दोरान भी वह कपल अपने रिष्टे की मरियादा भूले नहीं हैं वह दोनों ने केवल एक दूसरे की जरूरतों के साथ साथ होते हैं बलकि अपने दोनों बच्चों की परवरिश के नियमों को अच्छे से जानते हैं आमिर ने अपने एक इंटर्व में खुद इस बात को स्विकारा कि अलग होने के बाद बिर रिना और मैंने एक दूसरे के लिए प्यार और सम्मान की भावना को कभी कम नहीं होने दिया हम आज भी पहले जैसे दोस्त हैं तो दोस्तों इन तलाक शुदा कपल्स के बारे में आपका क्या ख्याल है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद